जजजर के बादली में पुलिस ने सर्याम गोली से हत्या करने वाले एक आरोपी को गिरफतार किया है जिस पर 50,000 रुपे का इनाम रखा गया था पुलिस ने बताया कि आरोपी 9 महीने से एक दुकान दार से जबरन रुपे की वसूली के लिए युवक की गोली से हत्या कर फरार हो गया था जिसके दो लोगों को पहले ही पुलिस ने गिरफतार कर लिया था जिसमें एक महीला भी शामिल थी यह इतेश सनोप पृत्वी सीम्यार गुजर माजरी विवाडी गयर है वाड़ा है जो इसके साथी दो तो पहले गिरफतार रोच के लेकिन यह काक दिन से ख़रा था इसके पर हमारी अर्याना पुलिस ने पचास जार पे गाइनाव गोशिप किया हो था जिसको हमने कल अरेस्ट कर लिया है और आज इसको निया एक एरासत में जेर्मी बेज दिया है देशतुरिया अपने प्रदेश की अन्य खबरों के लिए एनवी न्यूज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें